नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपने सहारा ग्रुप की किसी भी कंपनी में पैसा लगाया था, इन्वेस्टमेंट किया था और दस बारह पंद्रह साल हो चुके हैं, आपका पैसा नहीं मिला है, तो सहारा निवेशकों के लिए एक बहुत ही शानदार खबर निकल कर आई है। खबर यह है दोस्तों कि भारत सरकार की तरफ से ये कहा गया है कि जल्द ही एक करोड़ दस लाख निवेशकों को पैसा दिया जाएगा और ये पैसा जो है दोस्तों नौ महीने के अंदर बांट दिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ नौ महीने के अंदर। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दोस्तों ये क्लियरली बता दिया गया है, ये निर्देश दिए गए हैं कि ये जो पैसा बांटा जाएगा ये भारत सरकार की तरफ से बांटा जाएगा। तो ऐसे में भारत सरकार दोस्तों जल्द ही पांच हजार करोड़ रुपए बांटने वाली है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, सहारा निवेशकों का चौबीस हजार करोड़ रुपया सेबी के बैंक अकाउंट में पहले से ही मौजूद है, पर सहारा के निवेशकों को पैसा इसलिए नहीं मिल पाया अभी तक क्योंकि सेबी हमेशा ये कहती है कि जिन निवेशकों का पैसा हमारे पास है उनके जो दस्तावेज हैं, उनके जो पॉलिसी हैं, वो उनके नाम से या उनकी कंपनियों से मैच नहीं खाते हैं। क्योंकि दोस्तों अभी कुछ समय पहले क्या हुआ था कि जब सहारा का फ्रॉड पकड़ा गया उस समय सहारा ग्रुप ने क्या काम किया कि आपका किसी भी कंपनी में पैसा है उस बॉन्ड को किसी दूसरे कंपनी के नाम पर ट्रांसफर कर दिया। यानी कि आपके जो दस्तावेज हैं, आपने मानकर चलें कि अगर आपने सहारा की किसी एक कंपनी में पैसा लगाया है तो उसी पैसे को कन्वर्जन कर दिया, यानी कि उस कंपनी को बंद करके दूसरी कंपनी में आपका बॉन्ड दिखा दिया। तो ऐसे में सेबी ने दोस्तों पेमेंट नहीं किया। पर अब हुआ क्या दोस्तों कि आ, काफी समय से आपको पता है कि विरोध प्रदर्शन चल रहे थे, तो ऐसे में दोस्तों लोगों के तरफ से जनहित याचिका डाली गई थी और ये जनहित याचिका भारत सरकार के लिए थी। अब भारत सरकार को कहा था कि आपको जो है हस्तक्षेप करना चाहिए, आपको दखल अंदाजी करनी चाहिए। ऐसे में अमित शाह ने दोस्तों इसको जो है एक प्रमुख मुद्दा माना और उसके बाद दोस्तों अमित शाह की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में जो है एक याचिका दायर की गई और ये कहा गया कि जो निवेशक परेशान है और पहले से ही चौबीस हजार करोड़ रुपया जो कि सेबी के अकाउंट में पड़ा है वो सहारा के निवेशकों को मिलना चाहिए। तो इस पर दोस्तों एक अच्छी खबर निकल कर आई। जब इसकी सुनवाई हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो चौबीस हजार करोड़ रुपया सेबी के बैंक अकाउंट में है उसमें से पांच हजार करोड़ रुपया जो है भारत सरकार बांट सकती है। तो ऐसे में अभी दोस्तों इसके लिए यह भी बताया गया है कि नौ महीने के अंदर यानी कि दो हज़ार तेईस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक जितने भी निवेशक हैं सबको पैसा मिलेगा। अब दोस्तों आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी कि अभी तो टोटल मिलाकर चौबीस हजार करोड़ की बात कर रहे हैं, तो पैसा किसको मिलेगा? देखिए मैं आपको बता दूं दोस्तों, एक करोड़ दस लाख निवेशकों को पैसा मिलने वाला है और दस करोड़ निवेशक हैं। तो ऐसे में आप समझ सकते हो कि लगभग आठ करोड़ नब्बे लाख निवेशक अभी भी इससे छूट जाएंगे। पर उसके बाद दोस्तों उनका भी नंबर आएगा क्योंकि पहले जो है पांच हजार करोड़ रुपया भारत सरकार को बांटना है। अब दोस्तों ये पैसा कैसे बांटा जाएगा वो सारा का सारा यहाँ पर हम देखने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये एन डी टी वी का आर्टिकल है और यहाँ पर जो है अमित शाह की तरफ से बताया गया है कि सहारा के जो निवेशक है उनको पैसा ब्याज सहित वापस मिलेगा।
तो सबसे पहले बहुत सारे निवेशक हैं जिनके दिमाग में ये बात है कि हमें पैसा कैसे मिलेगा दोस्तों, तो ये पैसा आपको ब्याज सहित मिलने वाला है। और यहाँ पर अमित शाह ने कहा है कि सभी का पैसा वापस किया जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों ये जो आर्टिकल है तीस मार्च दो हज़ार तेईस का है, तो आप समझ सकते हो ये पुरानी बात नहीं है दोस्तों, लेटेस्ट बात है। जिनके दिमाग में ये बात आ रही थी कि हमने सहारा की उस कंपनी में पैसा लगाया है, तो नंबर एक तो उनको ब्याज के साथ पैसा मिलेगा। नंबर दो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुरुवार को कहा है कि सहारा समूह की जो चार कंपनी है उनके जो दस करोड़ निवेशक हैं दोस्तों, जिनका पैसा फंसा है, उनका पैसा ब्याज सहित मिलने वाला है। इसके साथ साथ दोस्तों ये भी कहा गया है कि बहुत सारे ऐसे निवेशक हैं जिनके दिमाग में आती है कि पैसा कब से मिलेगा। तो देखिए इन्होंने कहा है कि अभी हम जो है एक प्रोसेस बना रहे हैं, एक कमेटी का गठन किया जाएगा, एक सिस्टम विकसित किया जाएगा जिसके माध्यम से आपको पैसे दिए जाएंगे। अब ये पैसे हो सकता है दोस्तों कि ऑफलाइन यानी कि कोई ऑफिस खोल दिया जाए भारत सरकार का हर एक जिले में और उसके द्वारा पैसा दिया जाए, या हो सकता है कि भारत सरकार जैसे क्या सेबी पैसा वापस कर रही है, ऑनलाइन कोई दोस्तों ऐसा पोर्टल बना दिया जाए कि जहां पर आप ऑनलाइन अप्लाई करके पैसा ले सकते हैं। तो तीन चार महीने लग जाएंगे दोस्तों, तीन चार महीने के अंदर प्रोसेस हो जाएगा और उसके बाद दिसंबर तक तीन चार महीने के और बाद पाँच छह महीने के अंदर दोस्तों ये सारा का सारा पैसा जो है आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों अमित शाह ने कहा है कि सहकारिता मंत्रालय लगातार मामले को आगे बढ़ा रहा है। अब दोस्तों आपको पता है कि सहकारिता मंत्रालय जो है वो अमित शाह के अंडर में आता है, तो ऐसे में अमित शाह दोस्तों इस काम को यानी कि जो सहारा के निवेशक हैं प्रमुखता से ले रहे हैं और सबसे पहले दोस्तों उनकी ये प्राथमिकता है कि जल्द से जल्द जो निवेशक हैं उनका पैसा मिल जाए। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट के आदेश से निवेशकों के पक्ष में जिन लोगों ने सहारा समूह की चार सहकारी समितियों में निवेश किया था वो अपने दावे जो है सहकारी समिति के रजिस्ट्रार को भेजेंगे। अब ये क्या है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सहकारिता मंत्रालय की तरफ से पैसा दिया जाएगा और इसके साथ साथ दोस्तों जो सहकारी समिति है, जो रजिस्ट्रार है, उनको जो है आप अपने पॉलिसी के बॉन्ड भेजेंगे। अब ये बॉन्ड कैसे भेजने हैं सबसे पहले ये भी सुन ले। बहुत से ऐसे निवेशक होंगे जिनके दिमाग में ये बात आ रही होगी कि यहाँ पर हमें ओरिजिनल बॉन्ड भेजना है, फोटोकॉपी भेजनी, कैसे भेजना है। तो मैं आपको बता दूं इसके लिए भारत सरकार जल्द ही आपको एक नोटिस जारी करेगी। ये नोटिस आपको सभी यूट्यूब चैनल पर भी देखने को मिलेगा, इसके साथ साथ सभी न्यूज में भी देखने को मिलेगा, आपको अखबार में भी देखने को मिलेगा। तो इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा और फिर आपको अपने दस्तावेज कैसे भेजने हैं उसके साथ साथ आधार कार्ड, पैन कार्ड और उसके साथ साथ दोस्तों आपको अपनी बैंक की जो पासबुक है उसकी फोटोकॉपी, बैंक अकाउंट नंबर ये भी भेजना है। तो ये किस तरीके से भेजा जाएगा उसका जो है आपको दो तीन महीने के अंदर सब कुछ पता चल जाएगा। अभी ये कहा गया है अमित शाह की तरफ से कि जो डॉक्यूमेंट है सहकारी समिति के रजिस्ट्रार को जो है आपको भेजने पड़ेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने Sahara credit cooperative society limited में पैसा जमा किया हो या Saharian universal multipurpose society limited, Hamara India credit cooperative society limited या stars multipurpose cooperative society limited, इन चार जो कंपनी है दोस्तों सबसे पहले इनका पैसा लौटाया जाएगा। तो ये टोटल मिलाकर चार कंपनी है, इनका नंबर सबसे पहले आएगा। नौ महीने के अंदर जिन लोगों ने भी इसमें पैसा लगाया है वो मिल जाएगा। अब आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी कि अगर किसी ने इन चार कंपनी में पैसा नहीं लगाया, हमारा तो किसी और कंपनी में पैसा लगा है। बिल्कुल सही बता रहा हूं मैं दोस्तों, क्योंकि देखिए मैंने आपको पहले ही बताया कि जब कन्वर्जन हुआ था, यानी कि जो सहारा में आपने पैसा जमा किया था वो किसी और कंपनी के नाम पर जमा किया, सहारा की ब्रांच थी, किसी दूसरी कंपनी में जमा कर दिया, उस कंपनी को सहारा ने बंद कर कर आपका जो बॉन्ड था इन कंपनियों में डाइवर्ट कर दिया। तो आप अपने बॉन्ड पर दोस्तों एक बार जरूर चेक कर लें, उस पर इस कंपनी का इन चार में से किसी ना किसी का नाम लिखा होगा, तो इन चार कंपनी में से ही आप लोगों को पैसा मिलने वाला है। आपने किसी भी कंपनी में जमा किया है वो पैसा आपको इन चार कंपनियों से ही मिलेगा। तो आप अपने बॉन्ड को एक बार जरूर पढ़ लें। फिलहाल दोस्तों आपको अपने दस्तावेज संभाल कर रखने हैं, रिसिप्ट वगैरह, और अपने डॉक्यूमेंट को तैयार रखें। यानी कि जिस नाम से आपके जो है पॉलिसी हुई थी उसी नाम से बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए, उसी नाम से आपका जो है पैन कार्ड होना चाहिए। ये दो दस्तावेज आपसे जरूर मांगे जाएंगे। इसके साथ साथ दोस्तों सारे के सारे जितने भी आपके दस्तावेज डॉक्यूमेंट हैं किसी भी कंपनी के हुए, उनमें से आपको चार कंपनी जरूर देखने को मिलेंगी। तो इन चार कंपनी में से ही आपका पैसा रिफंड होने वाला है। पर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आपका पैसा क्यू सोप में लगा है, देखिए सहारा इंडिया क्यू सोप भी है दोस्तों, इसमें दो कंपनियों का पैसा कन्वर्जन हुआ था, दो कंपनी का पैसा जो है डाइवर्ट किया गया था क्योंकि ये दोनों कंपनी बंद कर दी गई थी। कौन सी? सहारा इंडिया हाउसिंग लिमिटेड और Sahara India real estate limited. अगर आपका पैसा इन दो कंपनी में है तो ये जो पैसा है दोस्तों, ये पैसा आपका गया था क्यू सोप में। तो ऐसे में जो क्यू सोप है दोस्तों, अभी ये कहा गया है कि क्यू सोप वालों को फिलहाल अभी पैसा नहीं मिलेगा। हो सकता है दोस्तों इसके बाद कोई और नोटिस निकल कर आ जाए, पर फिलहाल दोस्तों ये खबरें निकल कर आ रही हैं कि सो क्यू सोप वालों का पैसा जो है अभी नहीं मिलने वाला है, इसके बाद में इनका भी पैसा मिलेगा, क्योंकि सहारा इंडिया हाउसिंग लिमिटेड और सहारा इंडिया रियल एस्टेट का जो लिमिटेड है, इन दोनों ही कंपनी का पैसा फिलहाल अभी रोका गया है। तो सबसे पहले आप देख लें, अगर आप क्यू सोप वाले हैं दोस्तों तो आपको थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ेगा। पर अभी मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये क्लियरली बता दिया गया है कि टोटल मिलाकर जो दस करोड़ निवेशक हैं इन सभी को पैसा मिलेगा। पहले में जो पांच हजार करोड़ रुपए बांटे जाएंगे सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार, जो कि भारत सरकार बांटेगी, हाई कोर्ट की निगरानी में पैसा बटेगा, उसमें एक करोड़ दस लाख निवेशकों को शुरू में पैसा मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों भारत सरकार हो सकता है कि और कहे सुप्रीम कोर्ट से कि अभी इस राशि को और बढ़ा दिया जाए, क्योंकि टोटल मिलाकर पैसा कितना बांटना है, चौबीस हजार करोड़ बांटना है, और ये पैसा सिर्फ और सिर्फ पांच हजार करोड़ रुपए ही अभी जो है अब केंद्र सरकार को मिलेगा। तो ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि अभी जब ये पांच हजार करोड़ रुपया बांट दिया जाएगा, उसके बाद देखते हैं भारत सरकार क्या कहती है, क्योंकि टोटल मिलाकर दोस्तों चौबीस हजार करोड़ रुपया निवेशकों का है और ये चौबीस करोड़ रुपया जो है ये बांटना भी है, चौबीस हजार करोड़ रुपया। तो एक बड़ी अमाउंट है, पर फिलहाल निवेशकों के लिए अच्छी बात है कि जो मैंने चार कंपनी बताई इनका पैसा मिल जाएगा। और ये एक बहुत ही शानदार खबर निकल कर आई है। ऐसे में अपने डॉक्यूमेंट को संभाल कर जरूर रखें। अगर अभी भी आपको लगता है कि आपके सामने कोई समस्या है, कोई कंफ्यूजन है दोस्तों, तो कमेंट्स बॉक्स में लिखें। इसके साथ साथ मैं आपकी जानकारी के लिए एक और बता दूं, मानकर चलो कि किसी की पॉलिसी थी और उसकी डेथ हो गई तो उसका पैसा पैसा मिलेगा। तो ऐसे में दोस्तों आपने अगर आपके घर में कोई भी बॉन्ड है किसी दूसरे के नाम से है, ऐसे में उस व्यक्ति की मौत हो गई है, डेथ हो गई है दोस्तों, तो आपको ये देखना पड़ेगा कि इसका जो नॉमिनी है उस नॉमिनी को पैसा मिल जाएगा। नंबर दो, अगर किसी ने नॉमिनी नहीं बनाया है और सहारा की किसी ब्रांच में आपका पैसा है तो वो कैसा मिलेगा?
तो आपको दोस्तों एक एफिडेविट बनवाना पड़ेगा और आपको ये दिखाना पड़ेगा कि आप जो है दोस्तों आ, उसके नॉमिनी है, आपके मतलब वाइफ है, हस्बैंड है, जो भी है, माता पिता है, तो एक एफिडेविट बनवा ले दोस्तों। उस एफिडेविट के आधार पर भी आपको पैसा मिल जाएगा अगर किसी की डेथ हुई है तो। नॉमिनी तो अगर उत्तराधिकारी है तो उस तरीके से भी आपको पैसा मिल पाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर दस्तावेज संभाल कर जरूर रखें। उसके बावजूद अगर आपको लगता है कि कहीं पर आपको कोई कंफ्यूजन है, पैसा नहीं मिल पाया है या कोई भी कारण रहा हो, आप अपने कमेंट्स करना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर छोड़ सकते हैं दोस्तों। मैं उसको एक बार पढ़ने के बाद फिर से आपको वीडियो बनाकर जरूर दूंगा। धन्यवाद।